सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आप सभी का एक नए वीडियो में। 2023 बीतने वाला है और 2024 आएगा। दरअसल दोस्तों, दिसंबर महीने में बस अब कुछ ही दिन बाकी है। 2024 में जनवरी का महीना काफी खास होगा क्योंकि कई सारे बदलाव हो रहे हैं और ये बदलाव से आपको फायदा भी मिलेगा और कुछ बदलावों से आपको नुकसान भी हो सकता है। हो सके तो आप इन दो दिनों में अपना काम निपटा लीजिएगा क्योंकि जनवरी में कई सारे बदलाव हो रहे हैं। बैंक का अपडेट भी देंगे, जीएसटी की जानकारी देंगे, वृद्धावस्था पेंशन बढ़ा दिया गया है, राशन में कई सारे और भी फायदे दिए गए हैं, किसान निधि को लेकर भी एक नई जानकारी है, साथ ही और कई सारे अपडेट है, चाहे वो डीमेट अकाउंट का हो या म्यूचुअल फंड का हो। अगर आप मोबाइल चलाते हैं तो आपका जीमेल अकाउंट अब नहीं चलेगा और साथ ही यूपीआई पेमेंट भी आप नहीं कर पाएंगे। कई सारे बदलाव 1 जनवरी से हो रहे हैं जो 2024 की पहली ही तारीख से आपको देखने को मिलेगा। तो इन बदलावों को आप पहले से जान लीजिए जिससे आपको इसके बारे में पता हो। तो आइए जानते हैं पूरा अपडेट, बने रहिएगा आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, नया साल यानी 1 जनवरी 2024 से आर्थिक क्षेत्र में कुछ बदलाव होने जा रहे हैं जिसका असर हर व्यक्ति पर पड़ेगा। तो आइए जान लेते हैं इन सभी के बारे में फटाफट से। आईटीआर दाखिल न करने पर लगेगा जुर्माना। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए जुर्माने के साथ आयकर रिटर्न यानी आईटीआर दाखिल करने की अंतिम तिथि 31 दिसंबर है। बस दो दिन बाकी है, ऐसे में आप जाके आईटीआर दाखिल कर दीजिए। आयकर अधिनियम की धारा दो एफ के तहत जो व्यक्ति तय तिथि से पहले अपना रिटर्न दाखिल नहीं करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। देर से आईटीआर फाइल करने पर आपको पांच हजार रुपए का जुर्माना भी लगेगा। हालांकि जिन करदाताओं की कुल आय पांच लाख रुपए से कम है उन्हें केवल एक हजार रुपए का जुर्माना देना होगा। वही दोस्तों, बैंक लॉकर कॉन्ट्रैक्ट पर भी हस्ताक्षर करना अनिवार्य हो गया है। आरबीआई के अनुसार संशोधित बैंक लॉकर समझौते पर हस्ताक्षर करने की समय सीमा 31 दिसंबर 2023 है। यदि कोई ग्राहक ऐसा करने में विफल रहता है तो उनका लॉकर फ्रीज कर दिया जाएगा। आरबीआई ने 31 दिसंबर का मौका दिया है, तो आप फटाफट से ये काम कर लीजिए वरना आप दिक्कत में आ जाएंगे। वहीं अगर आप डीमेट अकाउंट वगैरह चलाते हैं तो नॉमिनी आप जुड़वा लीजिएगा क्योंकि सेबी ने सभी डीमेट अकाउंट खाताधारकों के लिए 1 जनवरी 2024 तक नॉमिनी दर्ज करने को अनिवार्य कर दिया है। खाताधारकों के विफल रहने पर वे शेयरों में लेन देन नहीं कर पाएंगे। ऐसा करने की समय सीमा 30 सितंबर थी, जिसे तीन महीने के लिए बढ़ाया गया था। सेबी ने बताया है कि PAN nomination contract detail, bank खाता विवरण और संबंधित फोलियो नंबर्स के लिए नमूना हस्ताक्षर जमा करने की 31 दिसंबर तक का समय दिया गया है। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप पेमेंट भी नहीं निकाल पाएंगे और ना ही लेन देन कर पाएंगे। और यूपीआई आईडी बंद हो जाएगा दोस्तों। National payment corporation of India यानी कि जैसे गूगल पे, पेटीएम, फोन पे, ये सब कुछ आपका यूपीआई आईडी और नंबरों को निष्क्रिय कर दिया जाएगा जो एक वर्ष से अधिक समय तक सक्रिय नहीं है, यानी जो इनएक्टिव अकाउंट है उन्हें निष्क्रिय कर दिया जाएगा। नए दिशा निर्देशों के अनुसार थर्ड पार्टी ऐप प्रोवाइडर यानी टीपीएपी और पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर यानी पीएसपी को इकतीस दिसंबर तक का इसका पालन करना होगा। तो अगर आप भी स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हैं तो जल्द निपटा लीजिए ये काम। एक जनवरी से आपके लिए तीन नियम बेहद इंपॉर्टेंट हो गया है अगर आप एक स्मार्टफोन चलाते हैं तब। दरअसल दोस्तों, सिम को लेकर नया नियम बना दिया गया है। भारत सरकार के राष्ट्रपति ने भी इसको मंजूरी दे दी है। एक नया टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 पास हो गया है। यह बिल अब जल्द ही कानून बन जाएगा। इस नए बिल में एक महत्वपूर्ण नियम बनाया गया है कि नए सिम कार्ड को लेने के लिए ग्राहकों को बायोमेट्रिक डिटेल देनी होगी।
वहीं अगर आप मोबाइल चलाते हैं तो जीमेल अकाउंट आपका जरूर होगा, वो डिलीट हो सकता है। गूगल ने एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है। गूगल ऐसे सभी जीमेल अकाउंट को डिलीट कर रहा है जिनका इस्तेमाल एक या दो साल से नहीं हुआ। इसका मतलब है कि अगर आपने पिछले एक या दो साल से जीमेल अकाउंट को कोई भी ईमेल भेजा या प्राप्त नहीं किया तो आपका जीमेल अकाउंट जल्द ही बंद हो जाएगा। हालांकि ये स्कूल या किसी ऑफिस वाले अकाउंट के बारे में बात नहीं हो रही। तो वृद्धावस्था पेंशन को लेकर एक बड़ी जानकारी आ गई है। हरियाणा के बुजुर्गों के लिए नया साल लाएगा खुशियां, क्योंकि पेंशन हो जाएगी तीन हजार। सीएम खट्टर का बड़ा ऐलान है, इन्होंने ऐलान कर दिया है। अस्सी साल के ऊपर से बुजुर्गों के लिए वरिष्ठ नागरिक सेवा आश्रम योजना भी बनाई जाएगी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि बुजुर्गों को बड़ी खुशखबरी दी है। इससे पहले बुजुर्गों को सत्ताईस सौ पचास रुपए वृद्धावस्था पेंशन मिल रही थी। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से हरियाणा में बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी। इसके अलावा सीएम खट्टर की तरफ से अस्सी साल से ऊपर के लोगों को वरिष्ठ नागरिक सेवा आश्रम का भी लाभ मिलेगा। आप यहाँ पे इनका ट्वीट देख सकते हैं जिसमें तीन हजार पेंशन हो जाएगी। वहीं पर योगी सरकार भी पेंशन को बढ़ाने वाली है। जो एक हजार पेंशन मिलता था वो नए साल से आपको पंद्रह सौ रुपए मिलेगा, चाहे वो निराश्रित महिला पेंशन हो, वृद्धावस्था पेंशन हो या दिव्यांग पेंशन हो। वही दोस्तों, मध्य प्रदेश में केंद्र सरकार को जिस प्रकार से वोट मिला है, भारी मतों से जीती है, उन्होंने लाडली बहन योजना को पूरे देश में लागू करने का फैसला ले सकती है। दरअसल दोस्तों, नरेंद्र मोदी की सरकार एक फरवरी को अपने दूसरे कार्यकाल का अंतिम बजट पेश करेगी। इसके बाद पूरे देश में लोकसभा चुनाव होने वाला है। ऐसे में एक फरवरी दो हज़ार चौबीस को पेश होने वाला बजट चुनावों के चलते सबसे अहम बजट होगा, जिसमें सरकार महिलाओं के लिए अहम घोषणा कर सकती है। आपको बता दें, लाडली बहन योजना मध्य प्रदेश राज्य सरकार चलाती है, जिसमें हर महीने बारह सौ पचास रुपए महिलाओं को मिलता है। अब केंद्र सरकार भी मध्य प्रदेश सरकार की योजना को पूरे देश में ला सकती है, यानी कि चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, चाहे पश्चिम बंगाल हो या गुजरात हो, सभी जगहों पर महिलाओं को बारह सौ पचास रुपए सरकार देगी। वही किसान धारकों को भी बजट में बड़ा तोहफा मिल सकता है। पीएम किसान योजना में अब नौ हजार रुपए मिलेगा। फसल खराब होने पर भी पैसे मिलेंगे। सरकार देगी दो लाख करोड़ का फंड। दरअसल दोस्तों, सरकार 2024 में अपना खजाना खोलने की पूरी योजना बना ली है, क्योंकि 2024 में ही लोकसभा चुनाव होगा और इसमें पहला बजट जो होगा वो किसानों के लिए ही पेश होगा। किसानों को सालाना छह हजार रुपए की जगह पर नौ हजार रुपए दिए जाएंगे, ऐसा फैसला हो सकता है। बहुत जगह की मीडिया रिपोर्ट में बारह हजार बताया जा रहा है, लेकिन आपको बता दें तीन किस्तें मिलेंगी जो तीन तीन हजार रुपए की होंगी। ऐसा बदलाव आपको फरवरी महीने में देखने को मिल सकता है। वही राशन योजना में बड़ा बदलाव होगा। योगी सरकार जनवरी महीने में आपको बाजरा भी देगी जो 10 किलो होगा। गेहूं चावल के साथ बाजरा देगी योगी सरकार। जानिए कब से होगी इसकी शुरुआत। यूपी में राशन कार्ड धारकों को 35 किलो राशन मिलता है, जिसमें 14 किलो गेहूं होता है, 21 किलो चावल मिलता है। लेकिन अब राशन कार्ड धारकों को, चाहे वो पात्र गृहस्थी हो या फिर अंत्योदय कार्ड धारक हो, उनको गेहूं चावल के साथ दस किलो बाजरा भी मिलेगा। ये बड़ी खुशखबरी है। खाद्य विभाग ने इसके लिए आदेश भी जारी कर दिया है। हालांकि आपको बता दें, बहुत सारे कोटेदार इसके लिए हड़ताल भी कर रहे हैं, क्योंकि वो अपने लाभांश और मानदेय को बढ़ाना चाहते हैं और ऐसा नहीं बढ़ता है तो वो हड़ताल करने की भी बात कर रहे हैं।
तो नए साल 2024 में आपको हेल्थ इंश्योरेंस के नियमों में बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। आयु सीमा और 24 घंटे भर्ती रहने की शर्त भी समाप्त करने का प्रस्ताव सरकार ला रही है। आपको बता दें दोस्तों, IRDAI ने स्वास्थ्य बीमा पॉलिसी लेने के लिए अधिकतम प्रवेश आयु को समाप्त करने का प्रस्ताव दिया है। बीमा कंपनियां पांच वर्ष तक की अवधि की स्वास्थ्य बीमा पेश कर सकती हैं। IRDAI ने जीवन बीमा कंपनियों को लाभ आधारित नीतियों को पेशकश करने की सलाह दी है। इसके तहत पॉलिसी के अंतर्गत आने वाली बीमारी होने पर निश्चित लागत मुहैया कराई जाती है। 24 घंटे भर्ती रहने की शर्त भी समाप्त होगी। उत्तर प्रदेश सरकार पात्र गृहस्थी में उन लोगों का आयुष्मान कार्ड बना रही है जिनके यूनिट छह हैं, लेकिन अब आपको बता दें पात्र गृहस्थी में अगर किसी के यूनिट दो या तीन होंगे तो जनवरी महीने में वो भी लोग अपना आयुष्मान कार्ड बनवा पाएंगे। वहीं फरवरी 2024 में केंद्र सरकार बजट में एक बड़ा बदलाव करने वाली है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पर बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। सरकार 15 लाख तक बढ़ा सकती है बीमा कवर। अभी 5 लाख रुपए मिलता है, अगर आप इलाज कराने जाएंगे तो 5 लाख का आपको फ्री इलाज मिल जाएगा, लेकिन इस योजना के तहत सरकार इंश्योरेंस कवर बढ़ा सकती है। दरअसल दोस्तों 15 लाख रुपए बढ़ेगा, यानी तीन गुना हो जाएगा। तो ये जनवरी महीने से कुछ बदलाव होंगे, कुछ फरवरी महीने से भी आपको बदलाव देखने को मिलेंगे। यानी साल 2024 में किसान धारकों को, वृद्धावस्था पेंशन धारकों को, साथ ही राशन योजना के कार्ड धारकों को और जिनका आयुष्मान कार्ड बना है उन लोगों को और लाडली बहन योजना में महिलाओं को कई सारे लाभ मिलेंगे। हालांकि जो स्मार्टफोन वगैरह चलाते हैं वो गूगल पे वगैरह में थोड़ी दिक्कत आ सकती है, अकाउंट उनका बंद हो सकता है जो मेल अकाउंट है। ऐसे में आप इन सभी चीजों पर ध्यान दीजिएगा। 2024 आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। I hope कि आपका 2024 पूरा साल बेहतर ही हो, लेकिन कोई बदलाव होता है तो अगर उससे आपको नुकसान होता है तो उससे आप बच सकते हैं। इस वीडियो को अगर आपने पूरा ध्यान से देखा होगा, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं नए अपडेट में, धन्यवाद।